नमस्कार, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। पिछली एक, एक वीडियो मैंने बनाई थी मंगल रेखा के बारे में, लेकिन इसको लेकर काफ़ी प्रश्न थे लोगों के दिमाग में, इसलिए मंगल रेखा के कुछ विस्तारित बातें आज हम इस वीडियो में करेंगे। कुछ विस्तार से समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर मंगल रेखा कैसी है, कौन सी रेखा मंगल रेखा होती है और यदि इसकी ब्रांचेज निकले तो उनका क्या प्रभाव होगा। ज़रा इसके बारे में आइए इस वीडियो में समझते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मंगल रेखा होती कौन सी है। मंगल रेखा अगर आपके हाथ में देखेंगे, यहाँ एक जीवन रेखा के साथ में यहाँ एक रेखा यदि आपको दिखाई दे तो इस रेखा को बोलते हैं आ, मंगल रेखा। इसको मंगल रेखा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये मंगल पर्वत से पैदा होती है, लेकिन मंगल रेखा को जीवन रेखा की सहायक रेखा भी कहा जाता है। तो इसे आप सहायक रेखा भी कह सकते हैं, इसे आप मंगल रेखा भी कह सकते हैं, या फिर आप इसे, कुछ लोग इसे इंग्लिश में इसको गार्डियन line बोला जाता था, इसलिए आजकल हमारे पश्चिमीकरण का अंधाधुंध अनुसरण होने के कारण इसे devdoot rekha भी कहा जाता है। तो कुछ पुराने ग्रंथों में इसे मातृ रेखा भी कहा जाता है क्योंकि रक्षा करती है माता की तरह। तो आ, कुछ लोग बोलते हैं कि ये रेखा इस बात का इंडिकेशन है कि आपके पीछे जो लोग जीवित नहीं हैं वो आपकी रक्षा कर रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। ये रेखा यदि आपके हाथ में है तो आपको सहयोग मिलेगा, मृत लोगों से नहीं, जीवित लोगों से सहयोग मिलेगा। मृत लोग आपको भला कैसे सहयोग दे पाएंगे, लेकिन जीवित लोग आपको निश्चित रूप से सहयोग दे पाएंगे। ये सहायक रेखा है। सहायक रेखा जब किसी व्यक्ति के हाथ में होती है तो हम ये मानते हैं कि ऐसे व्यक्ति को लगातार सहायता प्राप्त होती है किसी भी व्यक्ति द्वारा। जब भी आप अड़चन में होते हैं, परेशानी में होते हैं, आपके पीछे कोई खड़ा होता है और आपको उस समस्याओं से बाहर निकाल लेता है। जीवन भर लगभग ऐसे लोगों को लगातार कोई ना कोई व्यक्ति सहायता देता ही रहता है। जरूरी नहीं है कि यह एक ही व्यक्ति हो, लगातार एक ही व्यक्ति आपकी सहायता करता रहे। अब इसकी श्रेष्ठ स्थितियां क्या हैं? यदि आपके हाथ के लगभग मंगल नक्षत्र से शुरू होकर बिल्कुल पैरेलल चलती हुई है जीवन रेखा के लास्ट तक चल पड़े तो इसे बहुत ही श्रेष्ठ स्थिति माना जाता है। अब ये इसके लाभ क्या होंगे? आपके हाथ में यदि इस तरह की मंगल रेखा हो तो सबसे पहले तो आपकी आंतरिक शक्ति बहुत बढ़ जाती है। ध्यान दीजिए, ये जीवन रेखा जो है ना, ये बाहर का शरीर है और ये मंगल रेखा आपकी अंदरूनी शक्ति है। तो ऐसे व्यक्ति के भीतरी शक्ति जो है, अंदरूनी ताकत जो है, वो बहुत अच्छी होती है। अंदरूनी ताकत से मेरा मतलब आत्मबल से है। उसका आत्मबल बहुत मजबूत होता है। ऐसा व्यक्ति आसानी से हार नहीं मानता, काफ़ी मेहनती होता है, परिश्रमी बहुत होता है, जुझारू प्रकृति का होता है, यानी कि आसानी से झुकता नहीं है।
उसका जो ये एक तरह से आत्मविश्वास और लगातार परिश्रम करते रहने की जो शक्ति है वो उसे सफल भी बनाती है। तो मोस्टली हाथों में हम क्या देखते हैं कि काफ़ी सफल लोगों के हाथ में ही ज़्यादा देखी जाती है ये मंगल रेखा। अब यदि आपके हाथ में मंगल रेखा है, स्पष्ट है, साफ सुथरी है, तो एक तो ये फ़ायदा हो जाता है कि आपको सफलता जल्दी मिलती है। दूसरा, ऐसे लोगों में एक फ़ायदा और देखा जाता है कि भाई आ, अगर आप सेना में हैं तो इन्हें हम युद्धजीवी कहते हैं। युद्धजीवी मतलब ऐसे लोग आ, समझो कि मृत होते होते फिर जीवित हो उठते हैं। तो एक लाभ तो इसका ये है कि ऐसे लोगों पर बड़े संकट आने से टल जाते हैं। और अगर ये समझे कि हम कि ये रेखा में आपको आपके हाथ में जीवन रेखा में किसी प्रकार का कोई दोष है, मान लेते हैं कि यहाँ जीवन रेखा टूट गई है और उसके पीछे मंगल रेखा आ गई है, अभी ज़रूरी नहीं कि बहुत लंबी ही हो, मान लो इतनी सी है, तो अब यहाँ जीवन रेखा समाप्त हो जाने पर बहुत लोग मानते हैं कि मेरी तो आयु छोटी है, पर असल में मंगल रेखा पीछे होने पर मंगल रेखा जीवन रेखा की यहाँ सहायक रेखा बनकर जीवन रेखा के संबंध में जो भी दोष होंगे ऐसे रोगों को ये गायब कर देगी, ऐसे दोषों को ये गायब कर देगी और ये दोष जो हैं दिखाई नहीं देंगे जीवन में, या अगर दिखाई दिए तो बहुत कम इंटेंसिटी में, बहुत कम प्रभाव इनका आपके ऊपर दिखाई देगा। अब मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह से द्वीप बन गया है, अब ये बहुत गंभीर रोग का परिचायक होता है, ऊर्जा शक्ति का ह्रास हो जाता है, ऐसे में व्यक्ति स्वास्थ्य की समस्याओं से घिर जाता है। किंतु यहाँ हम क्या देखेंगे कि यदि अंदर मंगल रेखा, और मंगल रेखा बहुत मजबूत स्पष्ट है और अच्छी गुलाबी रंग की रेखा है, किसी प्रकार का कोई दोष उसमें नहीं है, तो निश्चित रूप से ये जो जीवन रेखा के दोष हैं ये लगभग नहीं के बराबर ही दिखाई देंगे। ऐसे व्यक्ति को जीवन में उस समय में कुछ परेशानियाँ आएंगी तो सही, कि बिल्कुल आएंगी नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन ये मात्रा बहुत कम हो जाएगी, यानी कि उसके संबंध में जो परेशानियां उसको सौ आनी थी वो केवल बीस प्रकार की ही दिखाई देंगी, तो ये बहुत लाभ हो जाएगा। अच्छा, दूसरा अगर देखते हैं हम कि यहाँ पर अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति के जीवन में टूटी हुई जीवन रेखा है, बिल्कुल टुकड़ों में बनी हुई है, ऐसे प्रकार से बहुत टुकड़ों में बनी हुई जीवन रेखा है, बहुत दोषपूर्ण है, ऐसी रेखा के पीछे यदि मंगल रेखा चल पड़े तो जीवन रेखा के ये सब दोष गायब हो जाएंगे। ऐसा व्यक्ति ये वैसे बहुत संघर्ष और बहुत लगातार अस्वस्थ रहने वाले रुग्ण व्यक्ति के हाथ माने जाते हैं अगर ऐसी जीवन रेखा दिखाई दे। लेकिन अगर आपको साथ में मंगल रेखा एकदम स्पष्ट और पूरी की पूरी दिखाई देगी तो आप समझिए इसका दोष पूरी तरह से गायब हो जाएगा। तो यहाँ हमें इस बात पर भी देखना होगा, ध्यान देना होगा। अब इससे अगली बात करते हैं। अगली बात में क्या देखते हैं कि यदि आपके हाथ में मंगल रेखा दिखाई देती है आपका जीवन रेखा जो है ना, उसके साथ मंगल रेखा दिखाई देती है, लेकिन मंगल रेखा में क्या खास बात दिख रही है कि वो जो समय के साथ साथ जीवन रेखा से दूर हटती जा रही है। अब यदि ऐसी मंगल रेखा आपको दिखाई दे, ये मंगल रेखा कम प्रभावशाली होती है, इसमें बहुत अच्छा लाभ नहीं होगा आपको, क्योंकि मंगल रेखा का लाभ तब होगा जब मंगल रेखा आपकी जीवन रेखा के बिल्कुल पास जा रही है। अब यदि मंगल रेखा आपकी जीवन रेखा से दूर जा रही है और लगातार दूर होती जा रही है, तो शुरू शुरू में तो आपको मंगल रेखा का अच्छा प्रभाव दिखाई देगा, बाद में नहीं। बाद में मतलब क्या कि आप देखेंगे वो जो सहायक लोग थे आपके, वो उम्र बढ़ने के साथ साथ आपसे दूर जा रहे हैं। आप बहुत सारे लोगों का सहयोग पाते थे पहले तो, आपके मित्र बहुत आसपास रहते थे, आपका बहुत सहयोग करते थे, लेकिन एक एज आने के बाद आप क्या देखते हैं कि आपके मित्रों की संख्या घटने लगी है, लोग आपसे दूर जाने लगे हैं, वो लोगों का जो पहले आपसे नज़दीकी जुड़ाव था वो लगातार कम होता जा रहा है। ऐसा लक्षण भी देखने में आता है। लेकिन जो मेन लक्षण देखने में आता है, जो मुख्य रूप से एक प्रधान लक्षण देखने में आता है, वो लक्षण क्या है कि जैसे जैसे ये जीवन रेखा से दूर हटती है, व्यक्ति का स्वभाव बदलता है, जिस कारण से उसके मित्र नज़दीकी लोगों की संख्या बदलने लगती है। वो थोड़े चिड़चिड़े, जिद्दी या लापरवाह होने लगते हैं। आमतौर पर यह देखा गया कि वो लापरवाह हो गए हैं अपने संबंधों के प्रति, अपने एक तरह से जो उनमें संजीदगी थी, जो उनमें एक दयालुता थी, जो उनमें जुझारूपन था, साहस था, वो सब धीरे-धीरे कम होने लगा है। और इसका रिजल्ट क्या देखने में आएगा? इसका मेन रिजल्ट यही देखने में आएगा कि जैसे जैसे ये दूर जा रही है, उस उम्र के आते आते ऐसा व्यक्ति झगड़ालू सा हो गया है, थोड़ा लापरवाह सा हो गया है और दूर जा रहा है अपने मूल स्वभाव के लोगों से। और इस तरह से ऐसा व्यक्ति एकांत या संघर्ष अधिक महसूस करने लगता है। तो यहाँ एक ये समस्या भी है। अब यदि आपको किसी व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा बिल्कुल ठीक दिखाई दे रही है और मंगल रेखा भी ठीक दिखाई दे रही है, लेकिन उससे एक ब्रांच निकल रही है और ये ब्रांच चंद्रमा की ओर पहुंच गई है। अब जिस अगर ये चंद्रमा पर पहुंच गई है, बिना दोष के है, एक शाखा निकली है, तो ये शाखा थोड़ी अच्छी मानी जाती है, सहयोग मिलता है स्त्री पक्ष से भी काफी अच्छा। लेकिन ये ऊर्ध्वगामी ना होकर यदि ये डायरेक्ट सीधी काटती हुई आई हो, यहाँ से बिल्कुल सीधी काटती हुई आई हो, तब हम इसे अच्छी नहीं मानेंगे, तब ये सहयोगी दृष्टि से नहीं मानी जाएगी, बल्कि बाधक मानी जाएगी। जीवन में उस आयु में संघर्ष, आकस्मिक समस्याएं, नज़दीकी लोगों से हानि देखने में आएगी। मंगल रेखा कहीं भी एकदम से मुड़ जाए अगर, और मुड़कर ही वो जीवन रेखा को इस तरह काट दे, तो ऐसी स्थिति में भी ये समझिए कि वही लोग, नज़दीकी लोग जिन्होंने आपको हमेशा सहयोग दिया है, अब वो किसी खास कारण से आपसे नाराज़ होकर आपके ही जीवन में बाधा पैदा कर रहे हैं। ये तब भी दिखाई देगा यदि मंगल रेखा मुड़ जाए या मंगल रेखा की कोई एक शाखा आड़ी होकर इसे काट दे।
तब भी ये दिखाई देगा। अच्छा, अब अगर आपके हाथ में यहाँ ये रेखा पहुँचे और यहाँ जहाँ पहुँचे यहाँ पर बहुत सारी आड़ी रेखाएं भी हों, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, आपकी आदतें आपके नज़दीकी संबंध के लोग बिगाड़ देंगे, आपको बुरी लत या व्यसन का कारण बना देंगे और इससे आपके जीवन में परेशानियां बढ़ जाती हैं। हाँ, अगर ये दोषपूर्ण हो केवल तब। अब इससे आगे की चर्चा करते हैं। अगर आपको यहाँ दिखाई दे कि एक मंगल रेखा जो है वो यहाँ से इसकी एक शाखा निकली और एक शाखा निकलकर बृहस्पति की ओर जा रही है। अब यहाँ मंगल के गुण और बृहस्पति के गुणों का समावेश हो जाएगा। मंगल जहाँ अंदरूनी साहस दिखा देता है, आत्म संयम बरतता है, मंगल जहाँ आपको भीतर से हार न मानने की क्षमता देता है, वहीं बृहस्पति आपको दयालुता देता है, बृहस्पति आपको ईश्वरीय शक्ति देता है, बृहस्पति आपके भीतर के नेतृत्व क्षमता को जगा देता है। तो ऐसा व्यक्ति न सिर्फ साहसी होता है, बहुत पुरुषार्थी होता है और उस पुरुषार्थ के कारण ही वो काफ़ी सफलता हासिल कर लेता है। ये तब आपको दिखाई देगा जब ये रेखा मंगल से बृहस्पति की ओर जा रही हो। यदि आपको केवल एक रेखा, बिल्कुल छोटी सी मंगल रेखा आपको बहुत लंबी ना दिखे, बस मंगल से ही एक रेखा निकलकर बृहस्पति तक पहुंच जाए, तब भी आपको ऐसा ही फल दिखाई देगा। अब यदि आप देखते हैं कि आपकी मंगल रेखा मुड़ गई है या मंगल रेखा की एक शाखा या मंगल रेखा पूरी की पूरी आपको जाती हुई दिखाई दे, हाथ में इस तरह से मंगल रेखा है और इससे एक शाखा निकली और आपकी भाग्य रेखा से जाकर मिल गई, इस तरह से भाग्य रेखा है और भाग्य रेखा में ऊर्ध्वगामी होती हुई एक मंगल रेखा जाकर मिल गई। जीवन रेखा को जब इसने काटा तो ये ऊपर की ओर बढ़ रही थी। ऐसी स्थिति में ऐसे व्यक्ति के आंतरिक जो साहस है, उस व्यक्ति की जो एक तरह से लगन है, वो उसे सफलता की ओर ले जाती है। ऐसा व्यक्ति निरंतर प्रयास करता है, साहस बहुत रखता है और ऐसी स्थिति में कामयाब हो जाता है। तो यहाँ ये बहुत शुभ संकेत माना जाता है सफलता की दृष्टि से। ऐसे व्यक्ति को भूमि से ज़बरदस्त लाभ होता है, भाइयों के सहयोग से बहुत लाभ होता है। ऐसा व्यक्ति अपने साहस के दम पर बहुत अच्छी क्षमता पा लेता है, सफलता पा लेता है। यदि ये सेना या अधिकारी के व्यक्ति के हाथ में हो, कोई सेना का अधिकारी है, पुलिस का अधिकारी है, तो निश्चित रूप से अपने साहस के बल पर बहुत उच्च सफलता हासिल कर लेता है, बहुत अच्छी सफलता उसे मिल जाती है अपने जीवन में। तो ये यहाँ दिखाई देता है यदि आपको ये जीवन रेखा से जुड़ जाए। अगर यदि आपको ये दिखाई दे कि ये जो रेखा है ये व्यक्ति के हाथ में मंगल रेखा चलती हुई सूर्य पर्वत तक पहुंच जाए, यहाँ ये सूर्य रेखा में मिल जाए, तो ऐसे व्यक्ति को उच्च सफलता की संभावना है, निश्चित रूप से बहुत उच्च सफलता की संभावना है। ठीक, तो यहां लेकिन अगर यही रेखा आपको देखेंगे कि काट रही है, अगर इस तरह से भाग्य रेखा को भी काट रही है और सूर्य रेखा को काट कर आगे निकल गई है, अब ये बाधाएं बहुत हो जाएंगी, संघर्ष बहुत हो जाएगा, अब उतनी अच्छी नहीं है। और यदि ये बुध तक पहुंचती है मंगल की रेखा तो यहाँ समझिएगा कि अड़चनें जीवन में बहुत रहती हैं, फिर ये बहुत अच्छी सफलता की आ, संकेत नहीं देता। काफ़ी लोग जो है वो बुध रेखा और सॉरी राहु रेखा और मंगल रेखा में कंफ्यूज हो जाते हैं। काफ़ी लोगों को लगता है कि मंगल रेखा और राहु रेखा एक जैसी होती हैं, पर असल में ऐसा नहीं है। आप किसी जब विद्वान से देखते हैं, विद्वान व्यक्ति से हाथ दिखाते हैं, तो निश्चित रूप से अनुभव के साथ वो अंतर कर पाते हैं कि मंगल रेखा और राहु रेखाएं दोनों बिल्कुल अलग-अलग तरह की रेखाएं हैं। राहु रेखा जहां हमेशा ही दोषपूर्ण होती है, काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछा है कि भाई मेरे हाथ में राहु रेखा है, बहुत बड़ी सी गहरी सी राहु रेखा है और उसके बावजूद जो है मुझे तो बड़ा फ़ायदा हो रहा है, या मुझे जब राहु रेखा उभरी तो बड़ा लाभ हो गया। लेकिन असल में वो जो उभरी है वो राहु रेखा नहीं होती है, वो मंगल रेखा होती है। राहु रेखा का जब हाथ लगातार देखने लगेंगे तो आपको समझ में आएगा कि राहु रेखा का स्ट्रक्चर, राहु रेखा की फॉर्मेशन बिल्कुल अलग होती है मंगल रेखा से। वो प्रधान रेखाओं जैसी गहरी नहीं होती हैं। उन रेखाओं के प्रभाव और मंगल रेखाओं के प्रभाव बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं, एकदम 180 डिग्री का अंतर उनमें है समझने की दृष्टि से। अब यहाँ आप इन्हें देख सकते हैं कि ऐसा होता है। काफ़ी लोगों में आपको हाथ में मंगल से मंगल को जोड़ती हुई मंगल रेखा दिखाई देगी और ऐसे में ज़बरदस्त उन्नति का संकेत होता है ये। तो आज की वीडियो में मुझे लगता है कि विस्तार काफ़ी हो गया है और बहुत लंबी वीडियो बन गई है। तो अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसी अगले विषय पर। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।